आप सभी का बहुत स्वागत है बहुत धन्यवाद कि एक शॉट नोटिस में आप लोग यहां आएं हैं एक महत्वपून विशे में आज ये प्रेस्वारता रखा गया है जैसे कि आप लोग जानते हैं कॉंग्रेस प्रेसिडेंट राहूल गांधी जी ने आज अपने मुख् की थी चुनाव समिक्षा के लिए इस मीटिंग के बाद अशोग गेहलोत जो कि राजस्थान के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं उन्होंने एक सीरीज अफ ट्वीट्स किया है मैं पहले उस ट्वीट को पढ़ना चाहूंगा और फिर बताना चाहूंगा कि आखिरकार कॉंग्र ट्वीट कर और ज यूू यहां फर्फोन टीजम ऑफोर्ट ट्वीट कॉंट अब्जाय स ट्वार आर फ्राफ टेट्यूंग एंट लिए बाद़ीटी काहिंन अजिक्षा इंख शूलिए बेहले हैं इस में बादेट हैं बहुआ यह ओन्स नथनलियों प्सूंग it an issue based election and took BJP head on आप सोचिए कि अशोग गहलोजी कुलमिला के यह कहते हैं मुख्यमंत्रियों की बैठक की बाद कि यह राहूल गांदी की हार नहीं है यह कॉंग्रेस पार्टी के प्रोग्राम यह कॉंग्रेस पार्टी की पॉलिसी और कॉंग्रेस पार्टी की कारण मोदी की जीत हुई है बहुत सारे रिसोर्सेज धन के कारण मोदी की जीत हुई है और मोदी की जीत बहुत सारे जो हमारे government machinery के काम करने के कारण हुई है जनता के कारण नहीं हुई है और हाँ इस पूरे चुनाव में कोई अगर उभर के आया है अच्छे काम के लिए तो उसका नाम Congress के President राहूल गांदी है The irony is Congress never learns its lesson Congress कभी भी सबक नहीं सीखती है चन्द दिनों पहले हमने देखा था Congress के अंदर कुछ इस्तिफों का सिलसिला चल रहा था कुछ मोर्चों के अध्यक्षों ने कुछ कारेकरताओं ने राहूल गांदी जी के सम्मान में इस्तिफा दे दिया था उससे पहले हमने यह भी देखा था कि राहूल गांदी जी नाराज हो गए थे वो नाराज इसलिए हो गए थे कि कोई इस्तिफा नहीं दे रहा है विडंबना है कि कि किसी मुख्यमंत्री ने इस्तिफा नहीं दिया Congress Party के किसी बड़े नेता ने इस्तिफा नहीं दिया चंद कारेकरताओं का इस्तिफा लेने के पश्चाद कोई मुख्यमंत्री जब इस्तिफा नहीं दे रहा है तो यह हस्यासपद है कि ठीकरा मोदी जी के ऊपर ठीकरा बारतिय जन्ता पार्टी के ऊपर फोड़ा जा रहा है राहुल जी यह हमारी गलती है क्या अशो गेहलोद जी यह हमारी गलती है क्या कि आपके परिवार में कॉंग्रेस के परिवार में कोई मुख्यमंत्री कोई जनरल सेक्रेटरी कोई बड़ा नेता इस्तिफा देने को तैयार नहीं है यह हमारी गलती नहीं है, यह आपको चिंतन करना पड़ेगा, क्योंकि यह आपके परिवार का और आपके पार्टी का हिस्सा है, आपके पार्टी का विशय है, और आप कहते हैं, कि राहूल गांधी जी ने तो कमाल किया, उनकी पॉलिसी काम कर रही है, मगर मोदी जी जीत होता है, क्या सर्जिकल स्ट्राइक करना, क्या किसी भी आतंकवादी को मारना, न्यूट्रलाइज करना, क्या बाला कोट पे एर स्ट्राइक करना, यह फासी वादी राष्ट्रवादिता की चिन्न है, is this what is fanatic nationalism that you are speaking about, हम अगर fanatic nationalism कर रहे थे, हम अगर राष्ट्रवादिता क मैं आपसे जानना चाहता हूँ, आपको राष्ट्रवादिता को आगे बढ़ाने से किसने रोका था, आप भी भारत के पक्ष में खड़े हो जाते, मगर विडंबना है, आप हर बार जब भी मौका मिला, आप टुकडे टुकडे गैंक के साथ खड़े नजर आए, भारत के स साथ खड़ा होना हमारा फर्ज है, आप कहते हैं कि बहुत सारे धन के कारण, enormous resources और government machinery के कारण भारती जनता पार्टी जीत गई, राहुल जी और अशोग गहलोज जी, धन के कारण चुनाव नहीं जीता जाता, government machinery के कारण चुनाव नहीं जीता जाता, ये हारने वालों के ब के दिलों को जीता है, प्यार से जीता है, काम करके जीता है, एक-एक government scheme को पहुचा के जीता है, इसलिए वो चुनाव जीत गए, और मोदी जी के शब्दों में ही मैं कहना चाहूंगा, ये जो sense of entitlement है Congress Party की, this is nauseating, मोदी जी ने अभी लोकसभाग में भाशन देते हुए कहा गुलाम नभी आजाज जी कह रहे थे उससे पहले कि मोदी तो जीत गए, मगर भारत हार गया, भाजपा तो जीत गई, मगर भारत हार गया, जवाब में लोकप्रिया प्रधानमंत्री या सस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहा था, Congress is equal to भारत, क्या Congress और भार अपने नित्रत्व, अपने नियत, अपनी नीतियों के प्रती, उदासीन होने के बदले, हिंदुस्तान की जनता का अपमान करती है, ये दुखद है, ये दुखद है, this policy of the Congress Party, to demean the people of India by saying that, it was a fault of people of India to have chosen Mr. Modi as the Prime Minister, to have chosen the Bharatiya Janta Party to form the next government, rather than introspecting within, is something that Congress has not yet learned, thank you my friends, any question? पड़ा दुख होता है, बड़े-बड़े लोग इतने छोटे-छोटे ट्वीट नहीं करने चाहिए, धन्यवादे तिक ही मुझे बहुत दुख इस बात का लग रहा है, कि एक स्पोर्ट्स में भी खेल में भी जिस प्रकार से राजनीती को रंग के आधार पर घसीटने की कोशिश की जा रही है, मुझे लगता है इसमें राजनीती नहीं करके, एक बहुत परिपक्व जवाब होना चाहिए, कि हर व्यक्ति को इस प्रकार की राजनीती से बचना चाहिए, धन्यवादे